हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ हरे मटर की दाल। ताज़ा हरे मटर की दाल जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और बनाने में भी बहुत आसान होती है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं सर्दियों में बनने वाली मटर की दाल की रेसिपी। यहाँ पे मैंने उबले हुए दो आलू ले लिए हैं और और उबले हुए हरे मटर एक कटोरी, ताज़ा हरे मटर ली हुए हैं। और देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा निकाल दे रही हूँ और ये जो थोड़ा बचा है ना कटोरी में एक कटोरी, उसे हम पीस लेंगे दरदरा इस टाइप से, देख रहे हैं ना। यहाँ पर हम तड़के के लिए फ्रेंड्स लेंगे कटी हुई हरी मिर्ची दो, बारीक कटा हुआ लहसुन दो चम्मच और बारीक कटा हुआ अदरक एक इंच और जीरा हाफ चम्मच। और यहाँ पे लेंगे सरसों का तेल दो बड़े चम्मच और इसी में डालेंगे, इसमें डालेंगे हम सरसों का दाना आधा चम्मच और फिर यहीं पे तेज़ पत्ता एक और सूखी लाल मिर्ची दो। फिर इसमें डालेंगे दो पिंच हींग, क्योंकि हरे मटर का दाल बना रहे हैं ना तो इसमें हींग डालना बहुत ज़रूरी है ताकि इसे गैस ना बने। फिर यहीं पर हम चटकने देंगे और यहीं पर डालेंगे जीरा सबसे पहले, फिर वो चटक जाएगा अच्छे से तो ये सारे जो कटे हुए हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक को डालेंगे और इसे ना ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे अच्छे से। और यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। और देखिए यहाँ पे ये फ्राई हो गया है और ब्राउन भी हो गया है। तो यहाँ पे डालेंगे अब कटा हुआ एक टमाटर बड़े साइज़ का। फिर इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और लाल सूखी मिर्ची का पेस्ट तीन बड़े चम्मच और इसे ना भून लेंगे अच्छे से। यहाँ पे हल्दी डाल रहे हैं आधा चम्मच। फिर इसमें डालेंगे हम जीरा और काली मिर्च पाउडर दो चम्मच और फिर यहीं पे डालेंगे हम धनिया पाउडर एक चम्मच और इसे हम ना अच्छे से भून लेंगे कम से कम चार से पाँच मिनट तक। देखिए ये मसाले अच्छे से भून गए हैं और ये जो टमाटर है ना इसे अच्छे से गला लेंगे थोड़ा इस टाइप से। टमाटर को सॉफ्ट कर लेंगे ताकि स्मेल ना रहे अदरक लहसुन का। इसे अच्छे से देखिए इस टाइप से हम भून लिए हैं। तब इसमें हम डालेंगे आलू को मैश करके, आलू को भी दरदरा रखेंगे और जो मटर रखे थे ना साबुत, उसे भी हम डाल लेंगे, उबला हुआ मटर। और इसे हम भूनेंगे करीब चार से पाँच मिनट तक अच्छे से, जब तक इसमें से सोनी खुशबू ना आने लगे तब तक इसे हम भूनेंगे। और देखिए कितना अच्छा ये अब भून गया है। तब यहीं पर हम डालेंगे जो दरदरा पीसे हैं ना हरा मटर, उसे।
इसमें भी हम ना नमक डाल करके स्वाद अनुसार और इसे भी हम भूनेंगे चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर, लो टू मीडियम फ्लेम पर। और देखिए इसका जो कलर अब चेंज होने लगा है, ये हल्का ब्राउन दिखने लगा है, यानी कि ये अच्छे से अब भून गया है। इसमें से खुशबू आने लगेगी आपको। देखिए यहाँ पर ये अच्छे से भून गया है। तब इसी में हम डालेंगे दो कप पानी। आप जितना आप अपने अनुसार मोटा या पतला कर सकते हैं इस दाल को, इसकी ग्रेवी को। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। यहाँ पे इसकी ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही थी तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे खुशबू के लिए धनिया पत्ता, दो बड़े चम्मच डाला है मैंने। और इसे ना ढक करके हम पाँच मिनट तक, चार से पाँच मिनट तक कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पर। और देखिए कितना अच्छा ये उबाल आ रहा है इसमें। अब यहीं पे हम डालेंगे घी। घी से इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ जाती है, टेस्ट भी बहुत चेंज हो जाता है, टेस्टी लगने लगती है। और देखिए कितनी ही गाढ़ी और कितनी ही अच्छी दिख रही है ये। हमें इस टाइप से ही इसकी जो ग्रेवी है ना रखनी है। और देखिए ये टेस्टी हमारा मटर का दाल बन कर के तैयार है। आप इसे चावल के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। यहाँ पे गैस मैंने बंद कर दिया है और यहाँ पे टेस्ट के लिए मैंने आधा नींबू का रस डाला है। इससे स्वाद और भी दुगना हो जाता है दाल का। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें। बाय बाय, शुक्रिया।